जय हिंद दोस्तों, आज कुछ क्वेश्चन हम लोग algebra के सीखेंगे मगर प्यार से। ये फॉर्मूले उन क्वेश्चनों में लगते हैं, समझो मगर प्यार से। जैसे मान लो मैंने किसी क्वेश्चन में कहा कि x plus one by x बराबर तीन, अब आपसे कहा जाए कि x square plus one by x square बता दो। जब ऐसा बोला जाए तो इस वैल्यू का स्क्वायर माइनस का दो होगा, मतलब तीन का स्क्वायर माइनस दो, तो नौ में से दो गया सात आया। अब अगर हमने अगर इसी का तीन पावर बोला तो आप यहां रखकर तीन पावर निकाल देंगे, बट अगर मैंने x की पावर चार प्लस वन बाई एक्स की पावर चार बोला तो आप डरो नहीं। देखो ये जो फंडा होता है भाव एक का दो, भाव एक का दो, मतलब वन इस टू टू के रेशियो चलता है, वन इस टू टू के रेशियो चलता है। तो आप देखो अब टू इस टू फोर, तो ये भी तो वन इस टू टू हो गया, मतलब सात का स्क्वायर माइनस दो, तो ये हो जाएगा उनचास माइनस दो, उनचास माइनस दो सैतालीस। I hope ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। बातों को समझना मगर प्यार से। अगर हमने आपसे कह दिया कि x की पावर तीन वाला, तो x की पावर तीन प्लस वन बाई एक्स की पावर तीन भी आप निकाल सकते हैं। इस वैल्यू का क्यूब माइनस थ्री गुणा थ्री, बोलो हाँ, तीन का क्यूब सत्ताईस में से नौ गया जो कि अट्ठारह आया। अब अगर आपसे इसी क्वेश्चन में कह दिया जाए कि सर x की power six plus one by x की पावर सिक्स बताओ, तो देखो तीन से छह, तीन से छह भाव एक का दो, तो देखो अट्ठारह का स्क्वायर माइनस दो, तीन सौ चौबीस में से दो गया तीन सौ बाईस आया। बोलो हाँ सर, ये चीज समझ में आ गया। अब आपको खेल दिखाया जाएगा। एक चीज समझो, हमने एक चीज से इतनी सारी वैल्यू आपके सामने निकाली मगर प्यार से। अब आप उल्टा खेल देखो, मान लो किसी क्वेश्चन में आपको ये दिया जाए और कह दे ये तीन सौ बाईस के है और ये चीज निकालनी है, तब आप क्या करोगे? तो डरो नहीं, छह से आधा तीन जा रहे हैं, तो देखो ये n है, n by two, n by two में जा रहे हैं, तो छह से आधा तीन, तो ये जो तीन सौ बाईस लिखा है, तो अब हम उल्टा खेल रहे हैं, तो यहां पर लिखेंगे तीन सौ बाईस प्लस दो, तो ये तीन सौ चौबीस हो गया। तीन सौ चौबीस का स्क्वायर लेंगे तो अठारह, सॉरी अठारह आएगा। बोलो आया। फिर से तुम देखो, अगर हमसे कोई कह दे किसी क्वेश्चन में कि x की power four plus one by x की पावर फोर बराबर सैतालीस के, और आप ये बताओ, तो देखो चार पावर से पहले दो पावर में आएंगे तो कैसे आएंगे, सैतालीस प्लस दो, ये वाला फंडा, ये वाला, तो उनचास का सात आया, और इससे वापस आएंगे तो आप देखो सात प्लस दो, तीन। कैसा लगा? मतलब आपने इस रो का भी मतलब समझ लिया और इस रो का भी मतलब समझ लिया। और एक चीज समझो, यहाँ भाव एक का दो, एक का तीन और प्लस से माइनस में गया। बोलो बोलो आया कि नहीं आया? इसको दोबारा देख लेना आप लोग, बहुत प्यार से इसमें खिचड़ी पकाई गई है और प्यार से सिखाया गया है। दोस्तों अभी और सीखेंगे, क्योंकि जितने यहां लिखे हुए हम सब समझाएंगे, वो भी नाम मात्र के समय में। सबसे बड़ा खेला है नाम मात्र के समय में। फिर देखो अगर हम बी वाले को उठा दें, जैसे x minus one by x बराबर अगर हमने चार बोल दिया, ये बोल दिया। अब अब हम आपसे कह दें कि भैया x square plus one by x square बताओ, तो आप क्या बोलोगे? सर चार का स्क्वायर, क्योंकि ये बी वाला ये वाला चल रहा है, चार का स्क्वायर प्लस दो, सोलह दो अठारह हो गया। बोलो हाँ। अगर मैं चार पावर आपसे यहां बोल दूं तो देखो फिर से अब देखो भाव एक का दो, एक का दो, तो अब ये वाला लगेगा, अब ये वाला लगेगा, मतलब उस वैल्यू का स्क्वायर माइनस दो, तो ये 322 आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर मैंने इसी क्वेश्चन में आपसे कह दिया कि x cube minus one by x cube बताओ, तो चार का क्यूब प्लस का थ्री इंटू फोर हो जाएगा, मतलब चौसठ में बारह जोड़ दोगे छिहत्तर हो जाएगा। बोलो हाँ कि ये चीज हमें समझ में आ गई है। तो यही सब हमें सीखना होता है। अब देखो अगर आपको बैक जाना है, रिवर्स बेसिस पे जाना है, तो आप निकाल सकते हो। देखो इसका फॉलो कि जैसे 322 से आपको ऐसे वापस आना है, तो यहां 322 है, तो आधे में गए तो अंडर रूट 322 प्लस दो करेंगे तो 18 आया। अब यहां से यहां आ रहे हैं तो अब देखो 18 है पर निगेटिव में लाना है, किसमें लाना है? निगेटिव में लाना है, तो 18 माइनस दो तो देखो 4 आ गया, क्योंकि 16 का 4 आ गया। तो आप ये चीज सीख गए, बोलो हाँ। अब और बातों को समझेंगे मगर प्यार से, एक एक जो जो यहां लिखा है उन सब पे चर्चा होगी, आपको सिखा दिया जाएगा। अब जैसे वहां पर देखो हमने लिखा है कि x plus one by x बराबर दो, तो पुट हमेशा x बराबर वन, और x plus one by x बराबर माइनस टू, तो हमेशा x minus one. देखो ये ऐसे आता है कि जैसे x plus one by x बराबर दो बोल दिया तो हमसे कह देगा कि x की पावर सत्रह प्लस x की पावर मान लो सत्रह, इसका मान तो ये भी दो ही होगा, क्योंकि x plus one by x तो x बराबर वन होता है। अब ज्यादातर आपने ऐसे क्वेश्चन देखेंगे कि sine theta plus cosec theta is equal to two, ऐसे देखे होंगे। एक्चुअल में ये भी वही होता है कि sine theta plus one by sine theta is equal to two हो गया। अब आपसे अगर पूछ दे साइन की पावर एक सौ छिहत्तर थीटा प्लस कॉसेक की पावर एक सौ बहत्तर थीटा, तो डरो नहीं, क्योंकि साइन थीटा की वैल्यू वन, तो ये वन प्लस वन इसका भी आंसर टू आएगा। जैसे ये बताया है सेम एज it is, ये प्लस का ये माइनस का सेम एज it is हो जाएगा। बोलो हाँ कि सर हम आपकी ये भी बात समझ गए, ठीक है।
चलो अब हम बात करते हैं इन वाले फॉर्मूलों की, बहुत अच्छे से समझना। अब जैसे हमसे कहीं क्वेश्चन में कह दिया कि x plus one by x बराबर वन है, अब खुल के कह रहा है कि भैया देखो इसमें कैसे पूछता है, खुल के कह रहा है कि x की पावर बारह, x की पावर बारह लिख दिया, पंद्रह लिख दिया, तीन लिख दिया और एक, इसका मान बताओ। तो जब हम इसको देखते हैं तो तुरंत हमें याद आना चाहिए कि x cube बराबर माइनस वन के, तो यहां से x cube plus one बराबर जीरो के, तो इनकी पावर का डिफरेंस तीन है। तो देखो पावर का डिफरेंस तीन है तो जीरो हो जाएगा, पावर का डिफरेंस तीन है तो जीरो, तो इसका आंसर शून्य हो गया। तो आप डायरेक्ट बता सकते हैं कि ऐसे क्वेश्चनों का आंसर जीरो हो जाएगा। बोलो हाँ, ये चीज समझ गए। सेम इसी पैटर्न में बगल वाला भी है, सेम इसी पैटर्न पे बगल वाला भी है। क्या कि आपसे अगर किसी क्वेश्चन में ये कह दे कि x plus one by x बराबर रूट थ्री है, ये बोल दे, या आपसे कह दे कि x square plus one by x square बराबर किसके वन के, ये बोल दे, चाहे ये बोल दे चाहे ये बोल दे। ऐसे केस में आपको याद रखना है कि x की power six is equal to minus one होता है, x की power six is equal to minus one होता है। अब क्वेश्चन कुछ भी हो, जैसे x की पावर लिख दिया दो सौ चौबीस लिख दिया, फिर लिख दिया कितना एक सौ अट्ठानवे लिख दिया, फिर x की पावर छह प्लस वन लिख दिया, ठीक है, ऐसे करके अलग अलग। तो आप देखो यहां पर अभी छह का अंतर है तो ये भी शून्य हो गया, ये भी छह का अंतर शून्य। क्यों? क्योंकि इसमें भी वही नियम लगता है और छह छह के अंतर में ये जीरो हो जाता है। बोलो हाँ। अब अंतिम इसके बारे में भी बता देते हैं, जब इतने फॉर्मूले बताए तो उसको भी बता देते हैं आपको। याद रहे इनका निरंतर अभ्यास करना है, क्योंकि हम आपको तो कम समय में रिवीजन करा सकते हैं और कुछ नहीं। अगर किसी क्वेश्चन में हमसे कह रहा है three plus two root two की वैल्यू ये है और हमसे खुल के कह रहा है कि भैया root x plus one by root x का मान बता दो, या हो सकता है किसी में कह दे x square plus one by x square का मान बता दो, ऐसे पूछता है। तो हमने देखा कि जब ये x बराबर ये है तो इसको रूट में भेजो नौ हो गया, ये रूट आठ हो गया। बोलो हाँ, अंतर कितना है, एक का है। तो हम समझ गए x plus one by x बराबर इस वैल्यू का डबल छह हो जाएगा, जैसे हमने यहां लिखा है डबल। क्यों? क्योंकि हमने बताया कि इन दोनों का अंतर एक होना चाहिए। अब देखो x plus one by x बराबर छह आया, अब हमें रूट में आंसर चाहिए, किसमें, रूट में। तो दो पावर से ये, मतलब एक पावर से ये आधी में जा रही है, तो आधी में जा रहा है तो सिक्स प्लस टू रूट आठ इसका आंसर, या टू रूट टू। और भाव एक का दो बोल दे तो छह का स्क्वायर माइनस दो, छत्तीस में से दो गया चौंतीस, छत्तीस में से दो गया चौंतीस। तो आशा है आपको ये सेशन पसंद आया होगा। कम समय में आपको ये पूर्णतः कंप्लीट और रिवीजन करा दिया गया है। I hope अगर पसंद आया है तो हाथ जोड़ के निवेदन है, शेयर जरूर करना और लोगों से कहना सब्सक्राइब भी जरूर करना अगर आप नए हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।